राधे राधे, जय श्री कृष्णा। जय हो विष्णु भगवान की जय, जय हो माता लक्ष्मी की जय। आइए आज हम वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की varuthini ekadashi का महात्म्य साथ ही दो पौराणिक व्रत कथाएं सुनेंगे।
सभी मनुष्य जानते हैं कि नरक बुरा और स्वर्ग अच्छा है, तो उन्हें वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की varuthini ekadashi का उपवास जरूर करना चाहिए। अगर कोई मनुष्य varuthini ekadashi का व्रत पूरे विधि विधान से करता है तो वह अपने माता-पिता, बंधु बांधवों सहित स्वर्ग को पाता है। जो व्रत करके दूसरे दिन ब्राह्मण को भोजन करा के अन्न, वस्त्र, जूता, छतरी, ताड़ का पंखा दान करते हैं तो उसे समस्त संसार को भोजन कराने जितना वे फल पा लेते हैं। जो मनुष्य varuthini ekadashi के उपवास के साथ एक ब्राह्मण को बछड़ा सहित गाय दान करते हैं तो उसे तीनों लोकों में दान करने जितना फल मिल जाता है। varuthini ekadashi के दिन तिल का दान करता है तो तिल की संख्या के बराबर वह विष्णु के सायुज्य लोक में रहकर अनंत कोटि गुणा सुख भोगता है। जो मनुष्य varuthini ekadashi के दिन मंदिरों, पवित्र नदियों, देव वृक्षों और ब्राह्मण के घर के चबूतरे पर संध्या के समय चौदह दीपकों का दीपदान करते हैं, उनकी महिमा का वर्णन तो ब्रह्मा आदि देवता भी कहने में असमर्थ हैं। संसार में अन्न दान के बराबर कोई भी दान नहीं है, क्योंकि अन्न दान से देवता, पितर, मनुष्य सभी को तृप्ति मिलती है। शास्त्रों में अन्न दान को कन्यादान के बराबर बताया गया है। varuthini ekadashi के व्रत से अन्न तथा कन्यादान करने जितना फल मिल जाता है। जो मनुष्य लाभ के वश में होकर कन्या के धन को हड़पते हैं, वे प्रलय के अंत तक नरक में दुख भोगते हैं। उनको अगले जन्म में बिलाव का जन्म मिलता है। जो मनुष्य प्रेम से धन सहित कन्यादान करते हैं, उनके पुण्य को तो चित्रगुप्त जी भी लिखने में असमर्थ हैं। जो मनुष्य varuthini ekadashi का व्रत करते हैं, उनको कन्यादान करने जितना फल मिल जाता है। varuthini ekadashi का व्रत करने वाले को दशमी तिथि से ही इन वस्तुओं को त्याग देना चाहिए। कांसे के बर्तन में भोजन करना, मांस, मसूर की दाल, चना, कांदा, शाक, अंडा, मधु, दूसरे का अन्न, दूसरी बार भोजन और स्त्री का संग। एकादशी के दिन जुआ नहीं खेलना चाहिए, दोपहर में सोना नहीं चाहिए, उस दिन पान खाना, दातून करना, दूसरे की निंदा चुगली करना, पापियों के साथ बातचीत भी नहीं करनी चाहिए। एकादशी के दिन क्रोध, मिथ्या भाषण का त्याग कर देना चाहिए। एकादशी के दिन नमक और तेल भी भोजन में वर्जित है।
जो मनुष्य varuthini ekadashi को विधिवत व्रत उपवास करते हैं, उनको मरने के बाद स्वर्ग की प्राप्ति होती है। varuthini ekadashi के महात्म्य को पढ़ने, सुनने और सुनाने से एक सहस्त्र गोदान करने जितना फल मिल जाता है। इसका फल गंगा के स्नान करने से भी अधिक बताया गया है। संयम सौभाग्य का आधार है। हर प्रकार संयम रखने से प्राणी के सुख और सौभाग्य में वृद्धि होती है। यदि व्यक्ति में संयम नहीं है तो उसके द्वारा किया गया तप, त्याग, भक्ति, पूजा सब प्रभावहीन हो जाती है, उसको संपूर्ण फल की प्राप्ति नहीं होती। आइए अब हम varuthini ekadashi की एक प्राचीन पौराणिक कथा सुनते हैं। प्राचीन काल में रेवा नदी के अर्थात नर्मदा नदी के तट पर एक अत्यंत तपस्वी, दानशील, सत्यवक्ता, जितेंद्रिय चक्रवर्ती मानधाता नाम के राजा का राज्य था। तब एक बार राजा मानधाता ने अपने गुरु के कहने पर वन में जाकर कठोर तपस्या करी। राजा ने अन्न जल त्याग दिया, केवल हवा और पानी पीकर ही रहने लगा। इस तरह राजा को तपस्या करते हुए अनेक बरस बीत गए। राजा ने बाहरी सुध-बुध तक खो दी। तब एक बार एक भूखा भालू जंगली पशु को खाने के लिए उस वन में पहुंचा। तब वह भालू राजा मानधाता के पैर चबाने लगा। वह भालू राजा को घसीटकर गहरे वन में चला गया। तब राजा ने विष्णु भगवान से रक्षा की गुहार लगाई। तब भगवान विष्णु ने अपने भक्त की रक्षा के लिए सुदर्शन चक्र छोड़ दिया, जिससे भालू की गर्दन कटकर अलग हो गई। तब राजा मानधाता की जान तो बच गई, लेकिन भालू के द्वारा राजा का पैर चबाए जाने से राजा का एक पैर खराब हो गया। तब राजा ने विष्णु भगवान से अपने लिए स्वस्थ शरीर मांगा। भगवान विष्णु ने राजा मानधाता से कहा कि हे राजन, तुम अपने पूर्व जन्म के बुरे कर्मों का फल भोग रहे हो, अतः तुम वैशाख मास की varuthini ekadashi का उपवास करो और उस दिन मेरी मथुरा नगरी में यमुना में जाकर स्नान करो और मेरे बारह अवतार की पूजा करो। इस व्रत के प्रभाव से तुम पुनः स्वस्थ शरीर को प्राप्त कर लोगे। तब भगवान विष्णु की आज्ञा पाकर राजा मानधाता ने वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की varuthini ekadashi के दिन मथुरा में पवित्र तीर्थों में जाकर स्नान किया और varuthini ekadashi का व्रत किया और खूब दान पुण्य किया, जिससे जिसके पुण्य प्रताप से राजा ने पुनः कंचन जैसी काया का सुख प्राप्त किया और वह दूसरा कामदेव के समान सुंदर शरीर वाला हुआ। इस तरह कहते हैं वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की varuthini ekadashi का व्रत करने से मनुष्य को सुंदर शरीर, कंचन निरोगी जैसी काया प्राप्त हो जाती है।
आइए अब हम varuthini ekadashi की एक दूसरी कहानी सुनते हैं। एक बार काशी नगरी में एक छोटा सा गांव था। उस गांव में एक कुसंगति में हमेशा रत रहने वाला एक राजा रहता था। वह राजा कई कई दिनों तक नाच गान मदिरा चापलूसी करने वाले लोगों के साथ रहता था। उसकी मदिरा शाला में अनेक सुंदर सुंदर नर्तकियां थीं जो नाच गान करके राजा का मन बहलाया करती थी। उस राजा का पूरा समय उन्हीं के साथ बीतता था। उस दुर्बुद्धि राजा की एक रूपवती, गुणवती, धर्म कर्म में हमेशा लीन रहने वाली एक अति सुंदर रानी थी। वह रानी हमेशा धर्म कर्म में लीन रहती थी। वह भगवान विष्णु की परम भक्त थी। भगवान विष्णु की पूजा में हमेशा संलग्न रहती थी। वह रानी ही प्रजा की सभी समस्याओं को सुलझाती थी। वह प्रजा की देखभाल में हमेशा लगी रहती थी। वही राजकाज का काम भी देखती थी। उस राजा के मंत्री गण भी राजा की बुरी संगति से दुखी थे। प्रजा के राजकाज का सारा काम रानी ही मंत्रियों के साथ देखती थी। वह रानी रोज गरीबों निसहायों की मदद करती थी, ब्राह्मणों, साधु सन्यासियों और संतों को उनका भाग देती थी। प्रजा भी अपनी रानी से अपनी समस्या बताने के लिए महल में जाया करते थे। वह रानी हर साल वैशाख मास का स्नान करती थी और वैशाख मास की दोनों एकादशी का उपवास रखती थी। तब एक बार जब वैशाख का महीना आया तो उस रानी के मन में आया कि मैं जोड़े से वैशाख मास का स्नान करूं, व्रत करूं। जब रानी ने अपने मन की बात राजा को बताई तो वह शराबी और सुंदरियों के नशे में चूर राजा ने रानी को दो टूक जवाब दिया कि अभी मेरी उम्र धर्म कर्म करने की नहीं है, यह सभी धर्म कर्म तुम ही करो। ऐसा कहकर वह राजा वापस अपनी चापलूसी करने वाली मंडली में चला गया। राजा की चापलूसी करने वाले लोग अच्छे से जानते थे कि राजा से अगर धन ऐंठना है तो राजा के लिए रोज नई नई नर्तकियों को लाओ, नई नई शराब ला कर के दो, राजा की जवानी का गुणगान करो और प्रशंसा करो। वह दुर्बुद्धि राजा नशे में अपने और पराये की पहचान ही नहीं कर पा रहा था। इस तरह जब वैशाख का महीना आया तो रानी ने पूरी श्रद्धा और ईमानदारी के साथ वैशाख मास का स्नान किया, व्रत किया और भगवान विष्णु से प्रार्थना करने लगी कि हे भगवान, मेरे पति को सद्बुद्धि दीजिए ताकि मुझे भी औरत होने का सुख प्राप्त हो। इस तरह समय बीतने लगा। तब एक दिन राजा शिकार खेलने के लिए गया। उस दिन वैशाख मास की दसवीं तिथि थी। राजा सुबह उठकर नहा धोकर घोड़े पर सवार होकर अकेले ही शिकार खेलने के लिए वन में चला गया।
वन में पहुंचकर राजा ने घोड़े को एक ऋषि के आश्रम में बांधा और स्वयं पैदल शिकार करने के लिए गहन वन में पहुंच गया। तभी वहां भगवान विष्णु की माया से एक खूंखार शेर राजा के सामने पहुंच गया। अचानक शेर को आया देखकर राजा जान बचाने के लिए एक पेड़ के ऊपर चढ़ गया। वह शेर उसी पेड़ के नीचे बैठ गया। राजा पूरे दिन पेड़ पर बैठा रहा और शेर के जाने का इंतजार करने लगा, लेकिन वह शेर न तो दस पग पीछे गया न ही पंद्रह पग वह आगे गया। वह मुंह ऊपर करके पेड़ की तरफ बैठे हुए राजा को देखता रहा। डर के मारे राजा की भूख, प्यास, नींद सब गायब हो गई। पूरी रात्रि राजा मनी मन भगवान विष्णु से विनती करने लगा कि अगर यह शेर चला गया तो मैं भी अपनी पत्नी के साथ वैशाख मास का स्नान और व्रत करूंगा। साथ ही उसने अपने पत्नी से भी मन ही मन कहा कि हे रानी, अगर तुमने मेरे लिए ही वैशाख मास का स्नान और व्रत किया है तो यह शेर यहाँ से चला जाए। हे रानी, मैं क्षत्रिय हूँ, मैं कसम खा कर कहता हूँ कि मैं भी हर साल वैशाख स्नान और व्रत करूँगा। इस तरह भगवान की माया से वह शेर तीन दिन तक उसी पेड़ के नीचे बैठा रहा। इस प्रकार वह राजा तीन दिन तक बिना अन्न जल के उस पेड़ के ऊपर बैठा रहा। वह तिथि थी वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि, वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की varuthini ekadashi तिथि और वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि थी। इस तरह उस राजा का तीन दिन तक व्रत हो गया। तब वैशाख मास की त्रयोदशी को सुबह जब राजा सोकर उठा तो उसने पेड़ के नीचे देखा तो उसे दूर दूर तक कहीं भी शेर दिखाई नहीं दिया। तब राजा पेड़ से नीचे उतरा और जल्दी जल्दी घोड़े को लेने के लिए आश्रम में पहुंचा। उस आश्रम में एक साधु ने राजा को देखा तो पूछा कि हे राजन, आपका घोड़ा तीन दिन से आश्रम में बंधा हुआ था, आप खैरियत से तो हैं? तब राजा ने साधु को पूरी बात बताई। तो वह साधु बोला कि हे राजन, इस तरह तो आपका तीन दिन आपके भूखे प्यासे रहने से आपके वैशाख मास की दशमी तिथि से लेकर द्वादशी तिथि तक varuthini ekadashi का उपवास हो गया। हे राजन, अब आपके जीवन भर के सारे पाप धुल गए हैं।
अब आपका भाग्य उदय अवश्य होगा। हे राजन, अभी अभी हम सब भी व्रत का पारण करने वाले हैं। आओ आप भी हमारे साथ स्नान आदि से निवृत्त होकर व्रत का पारण करो। राजा को varuthini ekadashi का व्रत करने से सद्बुद्धि प्राप्त हो चुकी थी। तब राजा ने साधु को पूरी सच्चाई बताई कि हे मुनिवर, मैंने आज तक अपनी रानी को दो मीठे शब्द बोलकर खुशी तक नहीं दी, इसलिए आज मैं व्रत का पारणा अपनी रानी के साथ ही करना चाहता हूँ। मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ। वह साधु कोई और नहीं, सम विष्णु भगवान ही थे। विष्णु भगवान से राजा रानी की कोई बात छिपी नहीं थी। साधु रूप में विष्णु भगवान अत्यंत प्रसन्न हुए और राजा से बोले कि हे राजन, तुम यह फल लेकर के जाओ। तुम दोनों पारणा में यह व्रत आधा आधा खाना। भगवान विष्णु और varuthini ekadashi के व्रत का फल तुम दोनों को जरूर मिलेगा। उसके बाद वह राजा महल में पहुंचा। सबसे पहले उसने अपने सेवकों से कहकर अपने सभी चापलूसी मंडली और नाच गान करने वाली स्त्रियों को महल में से हमेशा हमेशा के लिए भगा दिया और मदिराशाला को नौकरों से धुलवाया और पूरे महल में गंगाजल से छींटे दिए और अपनी रानी से अपनी गलती की क्षमा मांगी। रानी को व्रत करने वाली बात बताई। उसके बाद राजा ने रानी के साथ बैठकर व्रत का पारणा किया और साधु ने जो फल दिया वह आधा आधा दोनों राजा रानी ने खाया। उसके बाद उस राजा ने रानी के साथ बचे हुए वैशाख मास के दिनों में स्नान किया, व्रत किया और खूब दान पुण्य किया। उसके कुछ महीनों के बाद रानी को गर्भ ठहर गया और उसे दो सुंदर जुड़वा पुत्र पैदा हुए। तब राजा ने पूरी नगरी में ये ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी को वैशाख मास में स्नान, व्रत और दान पुण्य करना चाहिए। अगर ज़्यादा न हो तो वैशाख मास की दोनों एकादशी का व्रत करना चाहिए और एकादशी की अंतिम पांच तिथियों में सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य देवें, बड़ पीपल, आंकड़े, केले और तुलसी के पौधे को सींचें और इन अंतिम पांच तिथियों में देव वृक्षों के नीचे दीपदान करें। ऐसा करने से ही पूरे वैशाख मास के स्नान का फल प्राप्त हो जाता है। जो कोई भी मनुष्य वैशाख मास की varuthini ekadashi के महात्म्य को सुनते हैं, उन्हें व्रत के साथ एकादशी के महात्म्य को सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त होता है। आइए अब हम वैशाख मास में तुलसी जी की एक पौराणिक कथा सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में सात भाइयों की एक बहन थी। सातों भाइयों का विवाह हो चुका था। माता पिता का बहुत साल पहले ही स्वर्गलोक गमन हो चुका था।
सातों भाइयों की एको एक लाडली बहन थी। वह बड़े ही धार्मिक प्रवृत्ति की थी। वह रोज स्नान आदि करके तुलसी जी को सींचती, दिया बाती करती और भोग लगाती थी। रोज तुलसी जी की सेवा पूरे तन मन से और सच्ची लगन से करती थी। तब एक दिन सभी भाभियों ने ननद को ताना मारा कि क्या रोज रोज तुलसी जी की सेवा पूजा करती हो, अगले घर ब्याह होकर जाओगी तो तुम घर का कोई कामकाज करना क्यों नहीं सीख लेती, आगे जाकर तो तुम्हें रोटी सब्जी और चूल्हा चौका बर्तन कपड़े ही करने हैं। और ऐसा कहकर सातों भाभियां ननद के ऊपर हंसने लगी, लेकिन ननद कुछ नहीं बोली। इस तरह समय बीतने लगा। जब वह विवाह लायक हुई तो भाइयों ने अपनी एको एक लाडली बहन के लिए अच्छा घर वर ढूंढा। तब भाइयों ने अपनी पत्नियों से कहा कि मेरी बहन के लिए दहेज का सामान तुम्हें ही लाना है, गहने कपड़े बर्तन इत्यादि सब तुम्हें ही लाने हैं। तो उन्होंने हामी भर दी। तब सातों भाभियों ने अलग अलग डिब्बों में किसी में तुलसी की पत्तियां डाल दी, किसी में तुलसी की जड़ निकाल के डाल दी, तो किसी में तुलसी की मंजरी डाल दी, तो किसी में तुलसी की टहनियाँ डाल दी, तो किसी में तुलसी की माला डाल दी। इस तरह दस पंद्रह डिब्बे उन्होंने तैयार कर दिए और अपने पतियों से बोली कि सुनो जी, हमने ननद बाई की शादी की पूरी तैयारी कर ली है, अलग अलग डिब्बों में सारे सामान रख दिए हैं। लेकिन ननद को सच्चाई मालूम थी, उसने अपने भाइयों से कुछ नहीं कहा, क्योंकि वह अपने भाई भाभी का घर बसाना चाहती थी, बिगाड़ना नहीं चाहती थी। तब शादी वाला दिन भी आ गया। भाइयों ने बहन का धूमधाम से विवाह किया, बहन को ढेरों आशीर्वाद देकर विदा कर दिया। बारात दूल्हा दुल्हन के साथ चल दी। पहले के ज़माने में बारात पैदल जाती थी या फिर ऊँट गाड़ी या बैलगाड़ी में बैठ कर के जाती थी, तो उन्हें चलते चलते कई दिन लग जाते थे। तब उन्हें भी चलते चलते पूरा दिन हो गया। तब एक जगह उन्होंने रात्रि विश्राम किया। तब बारातियों को भूख सताने लगी, तो ससुर ने सोचा कि समधी के यहाँ से रास्ते का कलेवा जरूर आया होगा, इतने सारे डिब्बे हैं, इनमें जरूर भोजन होगा। जैसे ही ससुर ने एक डिब्बा खोला तो उसमें से ढेर सारी मैदा की गरम गरम पुड़ियाँ व आलू की सूखी सब्जी मिली। सभी ने भोजन किया। रात्रि विश्राम करके सुबह फिर से बारात चल पड़ी। दोपहर होते होते सभी गांव में पहुंच गए। सभी ने नई बहू की खूब बड़ाई करी। जब बहन ससुराल में पहुंची तो सभी ने उसकी खूब बड़ाई करी। जब ससुराल वालों ने डिब्बे खोल कर के देखे तो किसी में गहने, किसी में बर्तन, किसी में रुपयों की थैली, किसी में कपड़े, किसी में चावल, घी, तेल, गुड़ निकला।
किसी में बादाम, काजू, मिश्री निकली। तुलसी के पत्ते, टहनी, बीज, मंजरी, मिट्टी, सभी तुलसी माता की कृपा से गहनों, कपड़ों, बर्तनों और धन में बदल गई। हे तुलसी माता, जैसे आपने सात भाइयों की बहन की रक्षा करी, लाज रखी, वैसे सबकी रखना, कहानी कहने वाले की, सुनने वाले की और हुक्कारा भरने वाले की। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। आइए अब हम वैशाख मास में भगवान राम और लक्ष्मण की एक पौराणिक कथा सुनते हैं। एक बार एक गांव में एक जाट जाटनी रहते थे। वे बहुत गरीब थे। जाटनी बड़ी ही समझदार थी। एक दिन जाटनी जाट से बोली कि हे स्वामी, मैं आपको चार रोटी बना कर के देती हूँ, आप नदी के किनारे जाइए, वहाँ भगवान राम और लक्ष्मण आते हैं। वहाँ जाकर कहना, राम बड़े लक्ष्मण छोटे, वो बैठे अंबे की डाली, वो बैठे चंबे की डाली, मट्टी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे। तब जाट ने ऐसा ही किया। पूरे रास्ते जाट याद करता गया, लेकिन जैसे ही वह गंगा नदी के किनारे पहुंचा तो वह सब भूल गया। वह बोला, लक्ष्मण बड़े राम छोटे, वो बैठे अंबे की डाली, वो बैठे चंबे की डाली, मट्टी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे। उस जाट की बात सुनने के बाद भगवान राम लक्ष्मण से बोले कि भाई लक्ष्मण, इसने तुम्हें बड़ा कहा है, इसलिए तुम्हें इसे कुछ देना चाहिए। तब लक्ष्मण भगवान राम से बोले कि हे राम, इसकी तो बुद्धि मलिन हो गई है, यह मूर्ख है, कहीं राम से भी बड़ा दुनिया में कोई और है। तब राम बोले कि नहीं भाई लक्ष्मण, इसने तुम्हें बड़ा कहा है तो तुम्हें इसे कुछ देना चाहिए। तब लक्ष्मण ने सोने और अशर्फियों से भरी हुई एक थैली दी। जाट सोने और अशर्फियों से भरी हुई थैली लेकर बहुत खुश हुआ। वह पूरे रास्ते खुशी खुशी आ रहा था। जिस रास्ते से वह आ रहा था उस रास्ते में बीच में जंगल पड़ा। जंगल में चोरों ने उससे वह अशर्फियों की थैली छीन ली। जाट दुखी हुआ और घर आ गया। घर आने के बाद उसने अपनी जाटनी को पूरी बात बताई कि भगवान ने मुझे सोने की अशर्फियों की थैली दी थी, लेकिन जंगल के रास्ते में मुझे चोर मिल गए और उन्होंने मुझे लूट लिया। तब जाटनी ने कहा कि कोई बात नहीं, कल फिर मैं आपको चार रोटियां बना कर के दूंगी, आप फिर चले जाना और जैसा मैं कहूँ वही बोलना। राम बड़े लक्ष्मण छोटे, वो बैठे अम्बे की डाली, वो बैठे चंबे की डाली, माटी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे। पूरे रास्ते जाट यह याद करता गया, लेकिन जैसे ही वह वहां पहुंचा वह भूल गया और वह बोला, लक्ष्मण बड़े राम छोटे, वो बैठे अम्बे की डाली, वो बैठे चंबे की डाली, मट्टी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे।
फिर से भगवान राम लक्ष्मण से बोले कि हे भाई लक्ष्मण, इसने आज भी तुम्हें बड़ा कहा है, इसलिए इसे तुम्हें कुछ देना चाहिए। तब लक्ष्मण भगवान राम से बोले कि हे राम, इसकी बुद्धि मलिन है, मूर्ख है, कहीं राम से भी बड़ा दुनिया में कोई हुआ है? तब भगवान राम बोले कि नहीं लक्ष्मण, तुम्हें तो इसे कुछ देना ही चाहिए। तब लक्ष्मण ने जाट को सोने की ईंट दी। सोने की ईंट पाकर जाट बहुत खुश हुआ, लेकिन रास्ते में फिर से चोरों ने उससे वह छीन ली। घर पहुंचा तो जाट ने फिर से जाटनी को पूरी बात कही कि मुझे सोने की ईंट मिली थी, हमारे सात जन्मों की गरीबी दूर हो जाती, लेकिन जंगल के रास्ते में चोरों ने मुझसे छीन लिया। जाटनी को कुछ शक हुआ। उसने कहा कि आप वहां जाकर क्या बोलते थे वह बताओ। तब जाट बोला कि मैं वहां जाकर बोलता था, लक्ष्मण बड़े राम छोटे, वो बैठे अम्बे की डाली, वो बैठे जम्बे की डाली, माटी का दशरथ बनावे, माखन मिश्री का भोग लगावे, दे परिक्रमा घर को आवे। तो जाटनी ने सिर पकड़ लिया। वो बोली कि आप तो बड़े ही भोले हैं, भगवान राम से भी बड़ा दुनिया में कोई और हुआ है। तब उसने अपने पति को उसकी गलती बताई। जाट को भी अपनी गलती का एहसास हो गया। पूरी रात जाटनी अपने पति को राम कथा सुनाती रही। जाट भी पूरी रात राम कथा को याद करता रहा। सुबह हुई, जाटनी ने फिर से उसे चार रोटियां बना कर के दी। उस दिन जाट जब गंगा नदी के किनारे पहुंचा तो उसने राम कथा बिल्कुल सही सुनाई। वह बोला, राम बड़े लक्ष्मण छोटे, वो बैठे अम्बे की डाली, वो बैठे चंबे की डाली, माटी का दशरथ बनावे, दे परिक्रमा घर को आवे। यह सुनकर लक्ष्मण बहुत प्रसन्न हुआ। उसने कहा कि हे राम, आज इसको अकल आ गई है, आज इसने आपको बड़ा कहा है, इसलिए अब आपको इसे कुछ देना चाहिए। भगवान राम मुस्कुराए और बोले कि लक्ष्मण ठीक है। उसके बाद भगवान राम ने जाट से कहा कि अरे भाई, मेरे पास क्या है, अगर तुम लक्ष्मण को बड़ा कहते तो वो तुम्हें जरूर सोने चांदी की चीज मिलती, मेरे पास तो यह जोहड़ की मिट्टी है, यह लो और इसे ले जाओ। भगवान राम ने वहां गंगा किनारे से दो मुट्ठी मिट्टी की भर कर उसके गमछे में डाल दी और कहा कि तुम इस मिट्टी को ले जाकर अपने घर आंगन में डाल देना। जाट मिट्टी को पाकर खुश नहीं हुआ। जाट मन ही मन बड़बड़ाने लगा। पूरे रास्ते वह अपनी पत्नी को भला बुरा कहता रहा कि मैं लक्ष्मण को बड़ा कहता तो मुझे सोने चांदी की कुछ न कुछ चीज मिल जाती, लेकिन राम को बड़ा कहा तो मुझे गंगा की मिट्टी मिली है। मिट्टी लेकर वह घर आया। बीच रास्ते में उसे चोरों ने भी नहीं लूटा। घर आकर उसने अपनी जाटनी को भला बुरा कहा कि तूने मुझे उल्टी शिक्षा दी, लक्ष्मण को बड़ा कहने देती तो आज कोई न कोई सोने चांदी की चीज़ मिल जाती। जाटनी बोली कि जो भी सोने चांदी की चीज़ आपको अब तक मिली वो हमारे घर तक नहीं आई। यह मिट्टी तो अभी हमारे घर तक तो आई। और उसने अपने पति के हाथ में से मिट्टी का गमछा लिया और उससे उसने घर आँगन को लीपा, चूल्हे को लीपा और बची हुई मिट्टी को तुलसी के क्यारे में डाल दिया और वे रात्रि में भोजन खाकर सो गए। दूसरे दिन जाटनी सुबह जल्दी उठी तो उसके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। उसके दो कमरों का टूटे फूटे मकान की जगह सुंदर मकान हो गया। पूरे घर में अन्न धन के ढेर पड़े थे और तुलसी के पौधे में सोने चांदी हीरे मोती लड़झड़ हो रहे थे। जाटनी ने जल्दी से अपने पति को जगाया। उसके पति को भी देखकर महान आश्चर्य हुआ। तब जाटनी ने जाट से कहा कि भगवान राम तो मिट्टी को भी सोना कर देते हैं। हे भगवान राम, जैसे आपने जाट जाटनी की दरिद्रता दूर करी, ऐसी सबकी करना कहानी कहने वाले की, सुनने वाले की और हुकारा भरने वाले की। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे।
जो मनुष्य वैशाख मास में विष्णु जी के मंदिर के द्वार शिखर में ध्वजा बांधते हैं और चंदन, अक्षत, पुष्प, दीप आदि से विष्णु का पूजन करते हैं, भगवान की स्तुति करते हैं और बोलते हैं कि हे चैतन्य रूप विष्णु जी, आप प्रसन्न होइए, आप सारे जगत में व्याप्त हैं। हे भक्त वत्सल जनार्दन, मैं आपको बार बार नमस्कार करता हूँ। इस प्रकार स्तुति करके विष्णु भगवान को नमस्कार करते हैं, मंदिरों में ध्वजा और झंडी बांधते हैं और उस दिन एक ब्राह्मण को भोजन कराकर दक्षिणा देते हैं तो उन लोगों के समस्त पापों का नाश हो जाता है। जितनी बार ध्वजा पवन में हिलती है, उतने ही उसके पापों का नाश हो जाता है। और अगर कोई पुरुष बांधी हुई ध्वजा को देखकर प्रणाम करता है तो उसके भी पापों का नाश हो जाता है। श्रुतदेव कहते हैं कि हे राजन, इस संबंध में मैं तुम्हें एक पुराना इतिहास सुनाता हूँ। पूर्व काल में सतयुग में एक चंद्रवंशी राजा थे। वे भगवान विष्णु के परम भक्त थे। वे हमेशा मंदिरों में हरि कीर्तन और कथा आदि सुना करते थे। अहंकार तो उस राजा को था ही नहीं। उस राजा की एक सत्यवती नाम की पतिव्रता स्त्री थी। दोनों ने ही अपने जीवन काल में तालाब, कुएँ, बावड़ी, बाग बगीचे, धर्मशालाएँ खुलवाई। राजा नियम से बैसाख मास में मंदिर में ध्वजा बांधता था और उसकी स्त्री मंदिर में दीपक जलाती थी और नृत्य करती थी। एक समय राजा और रानी को देखने के लिए एक मुनि वहाँ आए। मुनि को देखकर राजा और रानी ने उनका सत्कार किया। राजा रानी की ऐसी श्रद्धा देखकर मुनि ने राजा से पूछा कि हे भगवान, हे राजन, भगवान को प्रसन्न करने के और भी तरीके हैं, परंतु तुम्हारी वैशाख मास में ध्वजारोपण करने की और आपकी रानी का मंदिर में दीप दान करने और नृत्य करने की जो महिमा है उसके बारे में मुझे बताइए। जब राजा कहने लगे कि हे महात्मन, यह आश्चर्य युक्त इतिहास मेरे पूर्व जन्म से जुड़ा हुआ है। पूर्व जन्म में मैं बड़ा ही कुमार्गी, शराबी, जुआरी था। देवताओं और ब्राह्मणों की हमेशा अपमान किया करता था, चोरी करता था, मांस मदिरा खाता था। मेरे कर्म देखकर मेरे भाई बंधुओं और मेरे माता पिता ने मेरा त्याग कर दिया। मैं वन में जाकर रहने लगा। वन में विष्णु भगवान का एक जीर्ण शीर्ण मंदिर था। मैं वन में रहकर वन्य पशुओं को मारकर खाता था और उस मंदिर में ही रात्रि बिताता था। मेरी यह रानी पूर्व जन्म में निषाद कन्या थी। इसका पति इसे बहुत मारता था। तब एक दिन यह वन में आई और भूख और प्यास से व्याकुल मेरे पास आकर बैठ गई और अपना सारा दुख इसने कह सुनाया। इसके बाद हम दोनों वहीं पर मंदिर में रहने लगे और मांस मदिरा आदि खाते थे। एक बार की बात है कि बैसाख का महीना था। हम दोनों ने मांस मदिरा खाकर खूब उत्पात मचाया। तब मैंने एक डंडी में कपड़ा बांधकर उसकी झंडी बनाई और मंदिर में हिलाता रहा। मेरी यह रानी उस मंदिर में नृत्य करती रही। उस दिन वैशाख मास की पूर्णिमा का दिन था। हमने बहुत ज्यादा मांस मदिरा का सेवन किया जिससे हमारी अकाल मृत्यु हो गई। तब यमराज के दूत हम दोनों को पकड़कर यमपुरी में ले गए। तभी वहां भगवान विष्णु के दूत आए और यमदूतों को धमकाते हुए बोले कि अरे मूर्खों, ये तो धर्मात्मा लोग हैं, इन्हें तुम यमपुरी में लेकर क्यों आए हो? तब यमदूतों ने देवदूतों से कहा कि ये दोनों तो महापापी हैं, इन्होंने अपने जीवन काल में ऐसा कोई पुण्य कर्म नहीं किया जिससे कि ये स्वर्ग के अधिकारी बने हों। तब देवदूतों ने कहा कि माना कि इन्होंने अपने पूरे जीवन काल में चोरी चकारी करी, मांस मदिरा का सेवन किया, लेकिन इन्होंने वैशाख मास में पूर्णिमा के दिन विष्णु भगवान के मंदिर में झंडी रोहण करा और इस महिला ने मंदिर में नृत्य किया और दीप दान किया। इसी वजह से ये नरक के नहीं बल्कि स्वर्ग के अधिकारी हैं। ऐसा कहकर देवदूत हम दोनों को विष्णु लोक में ले गए। तब हम दोनों विष्णु लोक में कई हजार वर्ष तक आनंद के साथ रहने लगे। फिर इतने ही वर्ष हमने इंद्रलोक में रहे। उसके बाद मृत्युलोक में श्रेष्ठ कुल में मैं राजा बना और यह पूर्व जन्म की निषाद कन्या मेरी रानी बनी। इस जन्म में भी भगवान विष्णु की कृपा से हम अतुलनीय संपत्ति के मालिक बने।
पूर्व जन्म के अच्छे कर्मों के कारण हमें इस जन्म में भी पूर्व जन्म की सभी बातों का स्मरण है। हे मुनिवर, हमने पूर्व जन्म में अनिच्छा से ध्वजारोपण किया, उसका इतना पुण्य फल मिला। अगर श्रद्धा और सच्ची भावना से भगवान के मंदिर में ध्वजारोपण करेंगे तो कितना फल मिलेगा। जब राजा ने यह पूरी कथा ऋषि को सुनाई तो ऋषि बहुत खुश हुए और उन्होंने राजा रानी को ढेरों आशीर्वाद दिए और वापस अपने लोक में चले गए।
जय हो तुलसी मैया की। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। बन तुलसी पूरन तप कियो मैया, शालग राम महापटरानी। जाके मंज मंजरी कोमल मैया, श्रीपति चरण कमल लपटानी। धूप दीप नैवेद्य आरती मैया, पुष्पन की वर्षा बरसानी। छप्पन भोग छतीसो व्यंजन मैया, बिन तुलसी हरि एक न मानी। सामरो सखी माई तेरा यश गावे मैया, भक्तों वर दीजे महारानी। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज हमने वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की varuthini ekadashi की व्रत कथा सुनी। हम हर एकादशी, मंगलवार और पूर्णिमा को मंदिर में कीर्तन करते हैं, भंडारा करते हैं। अगर आप आर्थिक मदद करना चाहते हैं तो वीडियो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आए नंबर पर अपना आर्थिक सहयोग कर सकते हैं। कष्ट के लिए क्षमा प्रार्थी। एक बार आप भी प्रेम से बोलिए, जय हो श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि मेरा आगे आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको मिले। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।